स्वागत है आप सभी का ग्लोबल ITI YouTube channel पर। आज हम लोग क्लास नंबर करने वाले हैं 23। इससे पहले आपकी 22 क्लासेस हो चुकी हैं, जिसका प्लेलिस्ट बना दिया गया है आपके ग्लोबल ITI YouTube channel पर। वहां से जाके आप लोग आसानी से पहले की क्लासेस देख सकते हैं और अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए हम लोग कर रहे थे वायरिंग का चैप्टर। वायरिंग वाले चैप्टर में हमने बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर भी लिए हैं और कुछ न्यूमेरिकल्स भी कर लिए हैं जो अभी तक आपने नहीं किए थे। अब हम लोग देखते हैं आगे वाले क्वेश्चन जो भी बचे हुए हैं वायरिंग चैप्टर से। ठीक है, VIS के अनुसार कठोर कंड्यूट पर थ्रेड की लंबाई क्या है? थ्रेड मतलब कि वही पूछ दिया आपसे, जैसे हमने बोला था ना कि जो आपकी पीवीसी पाइप होती है, पीवीसी पाइप के ऊपर क्या किया जाता है, हिक्की का प्रयोग करके चूड़ी काटा जाता है ना। हिक्की की सहायता से इसके ऊपर चूड़ी काटा जाता है। और हिक्की की सहायता से चूड़ी कैसे काटा जाता है, इसके बाहरी भाग पर, पीवीसी पाइप के बाहरी भाग पर काटा जाता है। ठीक है, तो ये चूड़ी कुछ इस तरीके से काटा जाता है। ठीक, ऐसे कुछ चूड़ी कटा होता है, जो भी है। ये बस क्वेश्चन में आपसे यही पूछा है कि इसकी लंबाई कितनी होती है, ये कितनी लंबाई तक काटा जाता है। तो देखिए आपके निम्मी के हिसाब से तो इसका आंसर दिया हुआ है 11 mm से 27 mm तक, 11 mm से 27 mm तक ये स्टैंडर्ड लंबाई दिया हुआ है। लेकिन ये लंबाई होनी कितनी चाहिए, 15 mm से लेके 30 mm तक। ठीक है, 15 mm से लेके 30 mm तक। तो चूंकि ये भी डाटा बहुत ज्यादा वेरिएट नहीं कर किया है, इसके आसपास ही है, तो अभी हम लोग इसी को मान के चलते हैं, क्योंकि ज्यादातर क्वेश्चन जो है निम्मी के हिसाब से ही सही किए जाते हैं आपके बोर्ड में भी। ठीक है, तो हम लोग अभी इसी को मान के चलते हैं 11 mm से लेके 27 mm तक। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि गैस टाइट विस्फोटक स्थापना के लिए किस प्रकार का कंड्यूट का उपयोग किया जाता है? Which type of conduit used for gas tight explosive installation? यदि आपका कहीं पे गैस पाइप है वो एक्सप्लोड हो जाता है, वो कहीं पे क्या हो जाता है भाई, विस्फोट हो जाता है, तो वहां पे हम लोग किस पाइप का यूज करते हैं? जैसे आपने देखा होगा इस तरीके से छोटे छोटे पाइप होते हैं। ठीक है, अग्निशामक यंत्र जिसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है इनको, अग्निशामक यंत्र।
अग्निशामक यंत्र। तो अग्निशामक यंत्र पे यहाँ पे क्या बनी रहती है, यहाँ पे आपकी नीब बनी रहती है और इस नीब से हम लोग ढक्कन को या फिर जो भी लॉकिंग सिस्टम होता है उस लॉकिंग सिस्टम को हम लोग निकाल देते हैं, लॉकिंग सिस्टम को निकालते हैं। इसके बाद फिर इसमें पाइप लगी होती है, इसमें पाइप लगी होती है और यहाँ पे एक आपका रहता है क्लच, यहाँ पे एक आपका क्लच वाला हैंडल रहता है जिसे हम लोग दबाते हैं तो फिर इधर से जो भी गैस रहती है इसके अंदर CCl gas, CCl4 या फिर कार्बन डाइऑक्साइड गैस, वो गैस बहुत तेजी से बाहर निकलती है और जाके ऑक्सीजन को क्या कर देती है, ऑक्सीजन को वहां से विस्थापित कर देती है और आग बुझने लगती है आपकी। तो यही पूछा है कि ये जो पाइप इसमें यूज की जाती है वो पाइप कैसी होती है, कौन सी पाइप होती है उसमें, क्या फ्लेक्सिबल कंड्यूट होता है या फिर रिजिड स्टील कंड्यूट होता है या फिर रिजिड नॉन मेटालिक कंड्यूट होता है या फिर फ्लेक्सिबल नॉन मेटालिक कंड्यूट होता है। तो वहां पे जो हमारा पाइप यूज किया जाता है वो होता है rigid steel conduit, rigid steel conduit, ठीक है। जो छोटे छोटे अग्निशामक यंत्र होते हैं वहां पे हम लोग फ्लेक्सिबल पाइप का भी यूज कर लेते हैं। वहां पे ज्यादा जैसे ये जो रिजिड की बात किया है वहां पे रिजिड का यूज नहीं करते। जैसे कि आपके छोटे छोटे में क्या आ सकता है, जैसे आप लोगों ने देखा होगा ये फोर व्हीलर्स जो होती है इसके अंदर भी छोटे छोटे रखे जाते हैं ये अग्निशामक यंत्र, तो उसके अंदर अक्सर वहां पे फ्लेक्सिबल कंड्यूट ही यूज किए जाते हैं, ठीक है। बाकी जो थोड़े बड़े साइज के होते हैं एक्सटिंग्विशर उसमें रिजिड ही यूज करते हैं, रिजिड स्टील का ही यूज करते हैं, ठीक है। चलिए, बोला है कि सर्किट ब्रेकर का कार्य क्या है। सर्किट ब्रेकर, तो सर्किट ब्रेकर का मेन कार्य क्या होता है? सर्किट ब्रेकर का मेन कार्य यही होता है कि ये क्या करेगा, सर्किट को ब्रेक करेगा, सर्किट को ब्रेक करेगा, ठीक है। अच्छा, किस कंडीशन में? तो हमने आपको बताया था कि देखो भाई कोई भी लाइन की दो कंडीशन होती है। जैसे मान लीजिए कि ये एक लाइन है आपकी, ये एक लाइन है और इसमें आसानी से आपकी करंट फ्लो हो रही है, आसानी से इसमें आपकी करंट फ्लो हो रही है, तो ये इसी कंडीशन को कहते हैं हम लोग नॉर्मल कंडीशन। इसे हम लोग कहते हैं क्या, नॉर्मल कंडीशन, मतलब कि सब कुछ सामान्य अवस्था में है और हमारी लाइन आसानी से चल रही है, ठीक है। लेकिन कहीं पे भी इसमें यदि फॉल्ट आ जाता है, कहीं पे भी यदि इसमें कहीं फॉल्ट आ जाता है तब फिर क्या होता है? यदि फॉल्ट कहीं पे भी ऑकर हो जाता है, चाहे वो कोई भी फॉल्ट हो, लाइन टू लाइन फॉल्ट हो, लाइन टू ग्राउंड फॉल्ट हो, या किसी बाहरी जैसे कि आपके पेड़ पौधे हो गए, कोई पेड़ पौधा इस पे गिर जाता है तो कोई फॉल्ट आ जाता है, तो किसी भी तरीके के यदि फॉल्ट आता है तो उसी को हम लोग क्या देते हैं, एबनॉर्मल कंडीशन।
एबनॉर्मल कंडीशन, ठीक है। तो जब भी परिपथ में या जब भी हमारे लाइन में एबनॉर्मल कंडीशन आएगा तो उस समय सप्लाई को कट करना, उस समय सप्लाई को कट करना, यही मेन कार्य होता है आपके किसका, यही मेन कार्य होता है आपके सर्किट ब्रेकर का, ठीक है। कब ये कार्य करता है सर्किट ब्रेकर? एबनॉर्मल कंडीशन में। नॉर्मल कंडीशन में कैसे कार्य करता है? नॉर्मल कंडीशन में एज अ कंडक्टर कह सकते हैं, या फिर आपके लाइन के सप्लाई में सहयोग करने का काम करता है at the time of normal condition, ठीक है। लेकिन जैसे ही एबनॉर्मल कंडीशन क्रिएट होगा उस समय तुरंत परिपथ को ब्रेक कर देगा, ठीक है। तो अब देखते हैं making contact at normal condition. Normal condition में कॉन्टैक्ट को बनाए रखता है, ठीक है। Making contact at normal condition, abnormal condition में क्या कॉन्टैक्ट बनाए रखेगा? एबनॉर्मल कंडीशन जैसे ही आएगी उस समय कॉन्टैक्ट को क्या कर देगा? उस समय कॉन्टैक्ट को कट कर देगा। ये तुरंत उस समय जो भी आपके फिक्स्ड पॉइंट और मूविंग पॉइंट दो इसमें होते हैं ना, सर्किट ब्रेकर में क्या होता है, जैसे मान लेता हूं मैं कि ये हमारा लाइन है, ठीक है, और इसके बीच में हमने यहाँ पे सर्किट ब्रेकर लगाया है, इसके बीच में हमने आपका सर्किट ब्रेकर लगाया है। तो सर्किट ब्रेकर में मुख्य दो पार्ट होते हैं, दो पार्ट होते हैं, कौन कौन से? एक होता है इसका फिक्स्ड, ठीक है, फिक्स्ड कॉन्टैक्ट, एक होता है आपका फिक्स्ड कॉन्टैक्ट और एक होता है आपका मूविंग कॉन्टैक्ट, मूविंग कॉन्टैक्ट। तो जैसे ही एबनॉर्मल कंडीशन सर्किट में आता है उस समय मूविंग कॉन्टैक्ट इस फिक्स कॉन्टैक्ट से बाहर हो जाता है, यहां से तुरंत हट जाता है और जो संयोजन था एक दूसरे के बीच में उस संयोजन को तोड़ देता है, ठीक है। Breaking automatically at abnormal condition, हाँ, breaking automatically at abnormal condition, ये बात एकदम करेक्ट है, ये तो किया ही रहेगा, ये बात ठीक है कि भाई इतना कह सकते हैं कि ये अंडरस्टूड है, या फिर इतना कह सकते हैं कि ये इसका काम नहीं है, अभी तो ये कंडक्टर की तरह कार्य कर रहा है, ठीक है। मेन इसका काम है कि ये ब्रेक करे लाइन को। सर्किट ब्रेकर का मेन काम क्या है कि ये लाइन को ब्रेक करे, जब भी एबनॉर्मल कंडीशन आए उस समय ये ऑटोमेटिकली लाइन को ब्रेक कर दे, ठीक। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और एक कंडीशन यहीं पे आप लोग पढ़े होंगे कि जब आपका मूविंग कॉन्टैक्ट फिक्स कॉन्टैक्ट से हटता है तो वहां पे एक आर्क करंट जनरेट होती है, जो आर्क करंट एकदम रेजिस्टिव नेचर की होती है। किस नेचर की होती है? रेजिस्टिव नेचर की होती है, ठीक है। और वहां पे जो वोल्टेज भी बनता है वो वोल्टेज और उस आर्क करंट, आर्क वोल्टेज और आर्क करंट दोनों के बीच में फेज डिफरेंस कितना होता है? जीरो होता है। दोनों के बीच में फेज डिफरेंस भी जीरो होता है, ठीक है। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
What is the function of bimetallic strip in MCB? MCB में जो हमारा बाईमेटॉलिक स्ट्रिप होता है उसका काम क्या होता है? क्या उसका काम ओवरलोड प्रोटेक्शन होता है, शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन होता है, ओवरलोड प्रोटेक्शन। ओवरलोड प्रोटेक्शन देखो इसमें दो नहीं, ओवरलोड है, ये ओवर वोल्टेज है, ठीक है, और एक अर्थ लीकेज प्रोटेक्शन। तो अर्थ लीकेज से प्रोटेक्शन के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं? हम लोग यूज करते हैं यहाँ पे ELCB, अर्थ लीकेज से। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है आपका earth leakage circuit breaker, circuit breaker, ठीक है। तो अर्थ लीकेज से बचने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं? हम लोग यूज करते हैं आपके ELCB का, ELCB का, ठीक। और जो आपका रेजिडुअल करंट होती है, रेजिडुअल करंट से बचने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं? RCCB का, RCCB का, ठीक है। यहाँ पे बोला है कि बाईमेटॉलिक स्ट्रिप जब हम लोग यूज करते हैं तो उस समय हमारी जो MCB है, MCB का फंक्शन क्या होता है? तो उस समय MCB का फंक्शन होता है कि ओवरलोड से प्रोटेक्शन करे। ओवरलोड के समय क्या होता है? ओवरलोड के समय करंट का मान रेटेड करंट से, जो हमारी रेटेड करंट है, जो हमारी रेटेड करंट होती है लाइन के लिए, ठीक है, रेटेड करंट से अधिक हो जाता है। किसका मान? धारा का, ठीक है, धारा का मान रेटेड करंट से अधिक हो जाता है, तो उससे बचने के लिए हम लोग बाईमेटालिक स्ट्रिप का यूज करते हैं MCB में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बोला है अगले क्वेश्चन में कि what protection offered by residual current circuit breaker. वही RCCB की बात कर दिया, अभी हमने पिछले क्वेश्चन में बताया ना RCCB, RCCB का फुल फॉर्म क्या होता है? Residual current circuit breaker, circuit breaker, ठीक है। टोटल आपके चार तरह के MCB use किए जाते हैं वायरिंग परिपथ के लिए। कौन कौन से चार तरह के MCB होते हैं मैं लिख देता हूं यहाँ पे। जो आपकी MCB है ये टोटल चार तरीके की होती है। एक होती है आपकी नॉर्मल MCB, ठीक है, एक होती है आपकी MCCB, एक होती है आपकी ELCB, और एक होती है आपकी RCCB। तो जो आपका MCB है और MCCB है, ये दोनों एक ही काम करते हैं। बस ऐसे कह सकते हैं कि जो हमारा एमसीबी है ये छोटा भाई है और ये इसका बड़ा भाई है। तो जो बड़ा भाई होता है थोड़ा सा ज्यादा ताकतवर होता है। तो उसी तरीके से 63 एम्पियर तक हम लोग यूज कर लेते हैं एमसीबी का। और 63 एम्पियर से यदि अधिक का हमारा लोड है तो वहां पे हम लोग किसका यूज कर लेते हैं, वहां पे हम लोग करते हैं यूज, वहां पे हम लोग यूज करते हैं आपके एमसीसीबी का, ठीक है, एमसीसीबी का। बाकी अर्थ लीकेज का, जब अर्थ में लीकेज होगा या फिर कोई भी हमारा उपकरण है, वो उपकरण में यदि लीकेज करंट कुछ आ जा रही है तो वहां पे हम लोग अर्थ लीकेज का यूज कर लेते हैं, ELCB का यूज कर लेते हैं। और RCCB किस लिए यूज करते हैं, अब क्वेश्चन में पूछा है तो पहले आप बताइए तब फिर हम बता रहे हैं, ठीक है। प्रोटेक्शन ऑफ शॉक, झटके से बचने के लिए, प्रोटेक्शन फ्रॉम ओवरलोड, ओवरलोड से बचने के लिए तो हम लोग MCB का यूज करते हैं, ठीक है, MCB का यूज करते हैं। ये ऑप्शन तो नहीं होगा। चलिए मैं कुछ ऑप्शंस एलिमिनेट कर दे रहा हूं ताकि आपके लिए कुछ आसानी हो जाए। प्रोटेक्शन फ्रॉम शॉर्ट सर्किट, ये भी नहीं होगा, ठीक है, ये भी नहीं होगा। प्रोटेक्शन फ्रॉम लीकेज करंट, चलो अब आपके पास केवल दो ऑप्शन रह गया है, 50-50 की बात हो रही है, अब तो आसानी से चूज कर सकते हो इसमें, अब तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए भाई। तो लीकेज से बचने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, अभी हमने कुछ ही देर पहले बताया कि लीकेज से बचने के लिए हम लोग यूज करेंगे ELCB का। किसका? ELCB का। और झटके से बचने के लिए, झटके से बचने के लिए मतलब कि कोई उपकरण हमने यूज किया है, उस उपकरण के बॉडी में, उस उपकरण के, मान लो कि ये हमारा लाइन है, ऐसे समझो इसको, जैसे ये हमारा हो गया लाइन, ठीक है, ये हो गया हमारा लाइन, और यहाँ से हमने सप्लाई लिया है और इस सप्लाई में क्या कर दिया है, इस सप्लाई में एक हमारा मोटर जुड़ा हुआ है, ठीक है, इस सप्लाई में एक हमारा मोटर जुड़ा हुआ है। और इस मोटर के बॉडी में, जैसे ये बाहर वाला भाग बॉडी है, तो इस बॉडी पे क्या आ रहा है, इस बॉडी पे आ रहा है करंट, इस बॉडी पे आ रहा है इसके करंट, कहीं से इसमें अंदर कहीं पे इंसुलेशन खत्म हो गया है तो इसके बॉडी में करंट आ रहा है। तो अब जब जाके आप इसे छूते हो, ऐसे इसके बॉडी को टच करते हो, तो आपको क्या लगता है, शॉक लगता है, आपको शॉक लगता है। तो आपको शॉक ना लगे उस चीज से बचने के लिए आप किसका यूज कर लेते हैं, RCCB का यूज कर लेते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। और MCCB के और MCB तथा ELCB और RCCB ये चारों समझ गए होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है कि अस्थायी प्रतिस्थापनों के लिए कौन से वायरिंग का उपयोग किया जाता है, ठीक है, कौन से वायरिंग का उपयोग किया जाता है। तो आपने कल देखा था, कल मैंने आपको क्लीट वायरिंग, क्लीट वायरिंग का फोटो दिखाया था। क्लीट वायरिंग में आपने क्या देखा था? क्लीट वायरिंग में आपने देखा था क्लीट वायरिंग में कि यहाँ पे पतले पतले तार ऐसे ले गए थे हमने, और जैसे मान लो कि ये आपका कोई एक छोटा सा उपकरण था, तो क्लीट वायरिंग में हम क्या कर रहे थे, छोटे छोटे क्लीट लगा दे रहे थे, ऐसे छोटे छोटे क्लीट लगा दे रहे थे, और क्लीट लगा के फिर हमने अपना वायरिंग किया था। तो ये जो वायरिंग होती है, ये वायरिंग इसीलिए की जाती है कि इसको हम लोग कभी अचानक से यदि हमारा प्लान चेंज हुआ टेम्पोरेरी, ठीक है, अचानक से हमारा प्लान चेंज हुआ तो आसानी से इस क्लिट को बाहर निकालेंगे और इस वायरिंग को चेंज कर देंगे। इस वायरिंग को जैसे मान लो कि दीवार पे हम इस तरीके से ऐसे नीचे से ले गए हैं वायरिंग, हमारा कुछ दिन बाद मन किया कि नहीं हम दीवार के ऊपर छत, मतलब कि जो हमारा छत है छत से लगभग 0.5 मीटर नीचे से ले जाना चाहते हैं, ठीक है, ऊपर से ले जाना चाहते हैं, तो बस क्या करेंगे, इस क्लीट को जो हमने ये क्लीट लगाया है, छोटा छोटा क्लीट जो लगाया है, इस क्लीट को बाहर निकालेंगे और फिर ऊपर ड्रिल करके इसी क्लीट को फिर चिपका देंगे। तो ये क्या होती है, ये होती है आपकी टेम्पोररी वायरिंग। जो कंसील्ड वायरिंग होती है, ये कौन सी वायरिंग होती है, ये वायरिंग होती है आपकी सरफेस के अंदर, जैसे कोई दीवार है या फिर कोई छत है, छत के अंदर आपकी पीवीसी पाइप डली होती है और उसके अंदर से हम लोग वायर्स को ले जाते हैं, ठीक है, या फिर दीवार है तो दीवार को काट के तब फिर ये वायरिंग की जाती है, concealed wiring. PVC conduit wiring में क्या किया जाता है, पीवीसी कंड्यूट वायरिंग में हम लोग पीवीसी पाइप के अंदर से आपका वायर को लेके जाते हैं। फिर मेटल कंड्यूट वायरिंग, इस वायरिंग का यूज अक्सर हम लोग किसके लिए करते हैं, पावर सर्किट के लिए, ठीक है, पावर सर्किट के लिए, पावर सर्किट के लिए हम लोग मेटल कंड्यूट वायरिंग का यूज करते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Where the phase conductor is looped in looping system of wiring. Wiring के लूपिंग सिस्टम में फेज कंडक्टर को कहाँ लगाया जाता है? स्विच बोर्ड, स्विच बॉक्स में, जंक्शन बॉक्स में, डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स में या फिर सॉकेट में। अच्छा, फेज कंडक्टर को बोला है कि where the phase conductor is looped in looping system. देखिए जो आपका फेज कंडक्टर होता है लूपिंग सिस्टम में क्या किया जाता है, सबसे बेहतरीन यदि वायरिंग करने का कोई मेथड है तो वो है आपका looping method. Junction box method उतना बेहतरीन नहीं होता है क्योंकि इसमें मल्टीपल्स कनेक्शन होते हैं, मल्टीपल्स कनेक्शन होते हैं, तो इस वजह से ये जो हमारा वायरिंग होता है, ये जो इस तरीके से जंक्शन बॉक्स वाले जो वायरिंग किया जाता है, जंक्शन बॉक्स मेथड वाले वायरिंग, ये थोड़ा सा कह सकते हैं कि टाइम के रिस्पेक्ट में, मतलब कि एक लंबे अवधि तक ये सूटेबल नहीं रहता, ठीक है। अब बात किया है कि इसको कहां से हम लोग लूपिंग करते हैं, या फिर क्या बोला है कि वायरिंग के लूपिंग सिस्टम में फेज कंडक्टर को कहां लगाया जाता है, ये चीज पूछा है। तो देखिए जैसे मान लो कि ये हो गया आपका स्विच बोर्ड, ये क्या हो गया आपका स्विच बोर्ड। तो स्विच बोर्ड में टोटल कितने पॉइंट होते हैं, जैसे हमने एक सॉकेट लगा दिया है, हमने एक यदि सॉकेट लगाया है तो सॉकेट के अंदर टोटल कितने पॉइंट होंगे, तो सॉकेट के अंदर टोटल पॉइंट होंगे आपके 3, जिसमें एक तो आपका हो जाता है अर्थ, ये हो जाता है आपका अर्थ पॉइंट, ठीक है। और फिर एक होता है आपका फेज, एक होता है आपका फेज, और एक होता है आपका न्यूट्रल, एक होता है आपका न्यूट्रल, ठीक। टोटल इतने पॉइंट होते हैं। तो इसे घुमाने के लिए या फिर कहिए कि वहां से डायरेक्शन को चेंज करने के लिए हम लोग करते क्या है कि फेज वायर को लेके जाते हैं यहाँ सॉकेट में, सॉकेट के अंदर लेके जाते हैं और फिर यहाँ पे उसके ऊपर का इंसुलेशन हटा देते हैं। बस वायर को कट नहीं करेंगे, वायर के ऊपर के इंसुलेशन को, जैसे मान लीजिए कि ये आपका वायर है, ये आपका वायर है, ठीक है, वायर नहीं, ये हो गया कवरिंग, कवरिंग के अंदर आपका वायर है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जहां पे हमें स्विच बोर्ड का कनेक्शन यहाँ करना होगा तो कुछ दूर तक कवरिंग हटा देंगे और बस इतने पॉइंट को इसके कांटेक्ट में रहने देंगे और बाकी को आगे बढ़ा देंगे, बाकी को यहाँ से आगे बढ़ा देंगे, ठीक है। तो जो हमारा फेज वायर है, फेज वायर कहाँ पे जाना चाहिए, सॉकेट में जाना चाहिए। कहाँ पे, सॉकेट से होके जाना चाहिए। तो यहाँ पे सॉकेट ऑप्शन में दिख रहा है, कहीं पे दिख रहा है, ऑप्शन डी में दिख रहा है, ठीक है। जंक्शन बॉक्स में तो आसानी से निकाल दिया जाता है। जंक्शन बॉक्स लगाया कहाँ पर जाता है, जैसे मान लो कि आपका इस तरीके से लाइन जा रहा है, ठीक है, लाइन इस तरीके से जा रहा है और यहाँ पे लाइन इधर भी लेके जाना है, इधर भी लेके जाना है और आगे भी लेके जाना है। यदि इस तरीके से आपको लाइन यहाँ पे लेके जाना है तो यहाँ पे क्या लगा देते हो आप, यहाँ पे लगा देते हो एक जंक्शन बॉक्स, यहाँ पे आप एक लगा देते हो जंक्शन बॉक्स, ठीक है। तो जंक्शन बॉक्स से तो आसानी से फेज वायर जाता ही है, लेकिन इसमें कोई कनेक्शन नहीं होता है, ठीक है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कितने लिंक क्लिप BIS नियमों के अनुसार बॉक्स में पैक किए जाते हैं? तो ये तो सीधे सीधे डाटा है, ये डाटा आपको याद ही रखना पड़ेगा, ठीक है। ये डाटा आपको याद ही रखना पड़ेगा। How many clips are packed in cardboard box, cardboard box में 100 क्लिप रखे जाते हैं, ठीक है। एक बॉक्स में कितने क्लिप रखे जाते हैं?
100 रखे जाते हैं, ठीक है। वायरिंग सर्किट का अनुप्रयोग क्या है? ये जो वायरिंग सर्किट है आपका, इसका अनुप्रयोग क्या है? तो आपको दिख रहा होगा कि इसमें दो बल्ब लगे हुए हैं, एक बल्ब यहाँ पे है और एक बल्ब यहाँ पे, ठीक है, दो बल्ब हैं। फिर एक आपका यहाँ पे स्विच भी लगा हुआ है, एक आपका यहाँ पे स्विच भी लगा हुआ है। और जैसे ये तो आपका सिंपल स्विच हो गया, ये आपका हो गया सिंपल स्विच, ठीक है। और ये हो गया आपका कौन सा स्विच, ये हो गया आपका two way switch, two way switch, ठीक है। तो इसमें दो स्विच लगे हुए हैं, इसमें दो स्विच लगे हुए हैं। तो क्या दोनों लैंप को डिम ऑपरेट किया जा रहा है, डिमली ऑपरेट किया जा रहा है, ठीक, या फिर two lamps control by one switch, एक स्विच से तो नहीं कंट्रोल हो रहा है, इसमें दो स्विच लगे हुए हैं, ठीक है। Two lamps control by two switch, two lamps control by two switch, ठीक है। और देख लेते हैं कि one lamp bright and two lamp dim operation, yes, ये वाला ऑप्शन सही है, क्योंकि आपको ये दिख रहा होगा कि यहाँ पे बीच में क्या कर दिया गया है, ये बीच में यहाँ पे शॉर्ट कर दिया गया है। तो एक जो लैंप होगा हमारा, एक लैंप इसमें मतलब कि क्या कह सकते हैं, ज्यादा तेज जलेगा, ब्राइट जलेगा, और एक डिम जलेगा, ठीक है। तो दो लैंप है यहाँ पे, लेकिन एक ब्राइट जलेगा और एक डिम जलेगा, ठीक है। चलिए, होम थिएटर वायरिंग को पावर वायरिंग के साथ नहीं चलाने का क्या कारण है, ये क्वेश्चन तो हम लोग एक बार कर चुके हैं, लेकिन फिर भी ये क्वेश्चन यदि आ गया है तो हमने वहीं पे आपको बताया था कि पावर सॉकेट को हम लोग थिएटर वाले वायर से या जो भी आपके दूसरे उपकरण हैं उससे अलग इसलिए रखते हैं कि इन दोनों के बीच इंटरफेरेंस ना हो, इंटरफेरेंस ना हो। तो avoid electrical interference in audio video system, इसी वजह से जो हमारे थिएटर्स वाले वायर होते हैं या थिएटर वाले जो वायरिंग होते हैं उसे हम लोग पावर वायरिंग से बाहर रखते हैं, ठीक है। चलिए, क्वेश्चन क्या बोला है कि यदि अर्थ पाइप की लंबाई बढ़ जाती है तो अर्थ के प्रतिरोध के मान का क्या होगा। देखो बात क्वेश्चन में किसकी क्या है, अर्थ प्रतिरोध का किया है, अर्थ प्रतिरोध। ऐसे तो आप लोगों ने प्रतिरोध का फॉर्मूला पढ़ा होगा, नॉर्मली R equal to क्या, rho L upon A, rho L upon A, ये आपने प्रतिरोध का फॉर्मूला पढ़ा होगा। अब यहां से यदि इस फॉर्मूले से हम लोग इस क्वेश्चन को रिलेट करें तो सीधे सीधे हमें ये दिखेगा कि लंबाई बढ़ा रहा है, यदि लंबाई बढ़ाएगा तो इसका मतलब है कि R directly proportional to L है, R directly proportional to L है, तो इसका मतलब ये है कि हमारा जो प्रतिरोध होगा वो भी बढ़ जाएगा, है ना। लेकिन भाई मेरे यहीं पे समझ जाओ थोड़ा सा, जो आपका अर्थ प्रतिरोध होता है ना, अर्थ प्रतिरोध अलग होता है। अर्थ प्रतिरोध का फॉर्मूला क्या होता है? अर्थ प्रतिरोध का फॉर्मूला आपका बन जाता है rho upon 2 pi L, 2 pi L L N at L upon at L upon यहाँ पे आर माइनस 1, ठीक है, -1 या फिर यहाँ +1, ये फॉर्मूला होता है। +1 -1 भी कभी आता है, कभी +1 भी आता है, ये प्लस माइनस के अलग अलग कंडीशन है। तो ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, जहां पे रो क्या है, जहां पे रो है आपका मिट्टी का प्रतिरोधकता या फिर रजिस्टिविटी, ठीक है, मिट्टी का रजिस्टिविटी। एल क्या है भाई? एल है आपका जो अर्थ इलेक्ट्रोड है, अर्थ इलेक्ट्रोड की लंबाई, अर्थ इलेक्ट्रोड की लंबाई। और उसी अर्थ इलेक्ट्रोड को तो बढ़ाने घटाने की बात कर रहा है, उसी अर्थ इलेक्ट्रोड को तो ये बढ़ाने घटाने की बात कर रहा है। तो यदि आप लंबाई बढ़ाएंगे, यदि लंबाई बढ़ाएंगे तो जो हमारा आर होगा, अब बताना यहाँ से जो हमारा आर, जो आर अर्थ होगा ये क्या हो जाएगा? यदि लंबाई ये है, लंबाई डिनोमिनेटर में, तो यदि इसका मान यदि आप बढ़ाओगे तो ये मान क्या हो जाएगा, ये मान घटने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे डिक्रीज वाला ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। क्या होगा आपका लंबाई घट, सॉरी अर्थ रेजिस्टेंस का मान घटेगा इलेक्ट्रोड की लंबाई को बढ़ाने पे, ठीक है। चल अगले क्वेश्चन पे आते हैं। पोर्टेबल उपकरणों को संचालित करने के लिए किस प्रकार के सामान का उपयोग किया जाता है? भाई देखो, वायरिंग सिस्टम में हमने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि वायरिंग सिस्टम में हम लोग 5 तरह के सामग्री का यूज करते हैं। कितने तरीके का? 5 तरीके का सामग्री का। कौन कौन सी सामग्री है, चलो मैं एक बार मैं फिर से लिख देता हूं। एक होती है आपकी कंट्रोल एक्सेसरीज, एक होती है आपकी कंट्रोल एक्सेसरीज, एक होती है आपकी होल्डिंग एक्सेसरीज, ठीक है। एक होती है आपकी सेफ्टी एक्सेसरीज, फिर होती है आपकी आउटलुक एक्सेसरीज, और एक होती है आपकी जनरल एक्सेसरीज, अरे ये सामग्री है भाई, इतना तो हिंदी आपको आता होगा, सामग्री, ठीक। तो कंट्रोल में कौन से आते हैं, हमने आपको बता रखा है कि जितने भी आपके स्विचेज हैं या फिर फैन रेगुलेटर, जितने भी आपके स्विचेस हैं, चाहे वो वन वे स्विच हो, टू वे स्विच हो, थ्री, जो भी आपका मल्टीपल स्विच हो, हर एक स्विच किस में आता है, हर एक स्विच आपका आ जाता है कंट्रोलिंग एक्सेसरीज में। होल्डिंग में कौन से आते हैं? सारे के सारे होल्डर, जितने भी आपके होल्डर्स हैं सभी के सभी होल्डर्स आपके आ जाते हैं होल्डिंग एक्सेसरीज में। सेफ्टी में कौन कौन से आते हैं? तो सेफ्टी में हमारे आ जाते हैं फ्यूज और एमसीबी। कौन से भाई? फ्यूज और आपकी एमसीबी, जितनी भी आपकी एमसीबीज हैं सारी की सारी। आउटलुक में कौन से आ जाता है? तो आउटलुक में हमने आपको बताया था कि जो भी आपके सॉकेट होते हैं ये आपके आ जाते हैं आउटलुक में, ठीक है। और जनरल में आपका स्लिंग रोज आ जाता है, फिर आपके एल्बो आ जाते हैं, बाकी जो भी इनसे बचे हुए उपकरण हैं वो सभी के सभी जनरल सामग्री में आ जाते हैं, ठीक। यहाँ पे बात यही किया है कि पोर्टेबल उपकरणों को संचालित करने के लिए किस प्रकार का उपयोग किया जाता है। अब हमें ये बताना कि पोर्टेबल उपकरण कौन से होंगे, जैसे कि आपका हो गया टेबल फैन, ठीक, या फिर हो गया आपका फ्रिज, ठीक, या फिर हो गया आपका हीटर। तो ये सब क्या है? ये सब है पोर्टेबल, मतलब आप इसकी जगह को आप चेंज करते रहते हो, कभी मन किया आप यहाँ पे लगा लिए, कभी मन किया आप वहां पे लगा लिए, ठीक है। आपने क्या किया है, इसको एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित कर लिया है आसानी से, तो यही उपकरण कहलाते हैं पोर्टेबल। इनका आप यूज कैसे करोगे इलेक्ट्रिसिटी से? तो आपको यदि इनका यूज करना है, यदि इसमें इलेक्ट्रिक सप्लाई देनी है, तो आप क्या करोगे, ले जाके स्विच बोर्ड में इसके प्लग को लगाओगे, तब जाके ये ऑपरेट होगा। अब मुझे ये बताना कि जो आप काम कर रहे हो, ले जाके आप प्लग लगा रहे हो स्विच बोर्ड में, तो वो किस में लगा रहे हो? सॉकेट में ही तो लगा रहे हो, सॉकेट में ही तो लगा रहे हो। और सॉकेट किसके अंदर आ रहा है? सॉकेट आ रहा है आपके आउटलुक एक्सेसरीज में, आउटलुक एक्सेसरीज में, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? आउटलुक या फिर आउटलेट एक्सेसरीज, ऑप्शन सी, ठीक है। क्या ये सेफ्टी जो आपका स्विच है या फिर आपका जो फैन रेगुलेटर है उसमें उससे इसका यूज कर सकते हैं क्या? उससे इसका यूज बिल्कुल नहीं कर सकते, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे आउटलेट वाला ऑप्शन एकदम टिक करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। चलो आगे देखते हैं कि उचित कार्य और बुनियादी सुरक्षा के लिए कौन सा कुचालक आवश्यक है। उचित कार्य और बुनियादी सुरक्षा, वाह कितना बढ़िया वर्ड लिखा है कि necessary for proper function and basic protection. Basic protection को इसने क्या लिखा है? बुनियादी सुरक्षा के लिए क्या आप डबल इंसुलेशन, दोहरा कुचालक यूज करते हैं, फंक्शनल इंसुलेशन कार्यात्मक कुचालक यूज करते हैं, या रेनफोर्स्ड इंसुलेशन यूज करते हैं, या फिर सप्लीमेंट्री इंसुलेशन यूज करते हैं। किसका यूज किया जाता है? तो हम लोग बेसिकली सबसे ज्यादा यूज करते हैं इसमें फंक्शनल इंसुलेशन का, फंक्शनल इंसुलेशन का, ठीक है। अब इंसुलेशन के अलग अलग प्रकार हैं और अलग अलग क्लास में उनको रखा गया है, class Y, class A, class B, class C, class H, class F, और उनका अलग अलग कार्यकारी तापमान है। ये हमने आपको ऑलरेडी बता दिया है पहले से, ठीक है, जब मैं आपको अंडरग्राउंड केबल वाला चैप्टर पढ़ा रहा था उसी में, तो उनका सबका टेम्परेचर आपको याद रहना चाहिए। Which type of accessories of fuse is come under, अच्छा फ्यूज किस प्रकार के सामग्री में आता है, तो अभी हमने कुछ ही देर पहले बताया, कहाँ पे बताया है, रुको मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रहा आपका, देखो ये पांच तरीके के एक्सेसरीज है ना, पांच तरीके के एक्सेसरीज है। इसी में हमने आपको बताया कि जो आपका फ्यूज है या फिर एमसीबी है किसके अंतर्गत आता है, सेफ्टी एक्सेसरीज के अंदर आता है। तो यहाँ पे देखो केवल ये यदि इस पांचों का नाम याद रहेगा और इस पांचों के अंतर्गत कौन कौन से आपके उपकरण आ रहे हैं ये याद रहेगा, तो आप बहुत सारे क्वेश्चन आसानी से बना लोगे। मुझे लग रहा है कि केवल उसी एक छोटे से टॉपिक से लगभग 10 क्वेश्चन हो गए हैं, ठीक है। तो किसके अंतर्गत आएगा भाई फ्यूज? फ्यूज आ जाता है हमारा सेफ्टी एक्सेसरीज के अंदर। कंट्रोलिंग एक्सेसरीज के अंदर क्या आता है, तो कंट्रोलिंग एक्सेसरीज के अंदर आपका आ जाता है स्विच या फिर आपके फैन रेगुलेटर्स, ठीक है। और होल्डिंग में क्या आ जाता है, जो भी आपके होल्डर्स हैं, जैसे आपके पेंडेंट होल्डर हो गए, ठीक है, एडिशन होल्डर हो गए, एडिशन स्क्रू होल्डर हो गए, ये सभी सभी होल्डर आपके होल्डिंग एक्सेसरीज में आते हैं। आउटलेट में क्या आता है, आउटलेट में आपका सॉकेट आ जाता है, सॉकेट, ठीक है, जिसमें ले जाके आप प्लग लगाते हो वो आपका आउटलेट में आ जाता है, ठीक है ना। चलिए देखते हैं अगला question, what is the expansion of ECC? ECC का एक दूसरा भी होता है, लेकिन आपका अभी वो चैप्टर चल नहीं रहा है। जैसे ECC का कुछ लोग यहाँ पे ये बता देंगे सर इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट, ठीक है, एक क्या हो जाता है आपका, छोड़ो अभी उसकी बात नहीं, अभी आपका बैटरी का चैप्टर नहीं चल रहा है तो उसकी बात ही नहीं करेंगे, ठीक है। यहाँ पे बताना है आपको वायरिंग, ये जो ECC है, देखो ECC का दो फुल फॉर्म होता है, ठीक है, तो वायरिंग वाले चैप्टर में इसका फुल फॉर्म क्या बन जाएगा, Earth continuity conductor, earth continuity conductor, ठीक है। और जब आप बैटरी वाले चैप्टर की बात करते हो तो बैटरी वाले चैप्टर में इसका फुल फॉर्म चेंज हो जाता है, ठीक है। तभी हम लोग बैटरी की बात नहीं करें तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं करूंगा। जब बैटरी वाला चैप्टर बताऊंगा तो वहां पे मैं आपको इसका फुल फॉर्म बता दूंगा, ठीक है, क्योंकि एक साथ दोनों बताने पे यहाँ पे हो सकता है आपको यदि एक साथ आ जाए ऐसा क्वेश्चन तो कंफ्यूजन होने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए आज के लिए बस हम लोग रखते हैं इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में आगे के क्वेश्चंस के साथ, ठीक है।